नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम anujshukla है और आप capital TV पर देख रहे हैं UntoldStory का नया ताजा एपिसोड। आपने जरूर इस बात पर गौर किया ही होगा कि गांधी परिवार के राजनीतिक साम्राज्य के उत्तराधिकारी के रूप में जिस तरह संजय गांधी का नाम लिया जाता था, उसी तरह प्रियंका गांधी वाड्रा का भी नाम लिया जाता है। एक को इंदिरा गांधी का उत्तराधिकारी माना जा रहा था, दुर्घटना का शिकार हो जाने की वजह से कांग्रेस का सर्वे सर्वा नहीं बन पाया। प्रियंका को भी सबसे वाजिब उत्तराधिकारी माना जाता है, लेकिन Rahul गांधी के लिए उन्हें पीछे कर दिया गया। रॉबर्ट वाड्रा सरेआम कई बार घोषणाएं कर चुके हैं कि वे और उनकी पत्नी एक बेहतर और कामयाब नेता हैं। संजय बारू और नटवर सिंह की किताबों से पता चलता है कि Rahul अपनी मां के प्रधानमंत्री बनने के पक्ष में नहीं थे। कभी सोनिया गांधी भी नहीं चाहती थी कि राजीव गांधी कभी प्रधानमंत्री बने या फिर राजनीति में आए। राजीव से सोनिया, Rahul तक सबने दिल पे भारी पत्थर रख के राजनीति में काम किया, क्योंकि सेवा का उन्हें पुश्तैनी काम मिला था। बावजूद Rahul के लिए कांग्रेस ने उन्हें बचा के रखा। Rashid Kidwai, सागरिका घोष, जेबियर मोरो और आरती रामचंद्रन जैसे लेखक पत्रकारों ने अपनी किताबों में प्रियंका को Rahul की तुलना में श्रेष्ठ उत्तराधिकारी माना है। 24 Akbar road, a short history of the people behind the fall and rise of the Congress में रशीद किदवई ने कांग्रेस में प्रियंका की क्षमता पर तर्क पेश करते हुए लिखा, प्रियंका के पास ज्यादा करिश्माई व्यक्तित्व है, उनकी जमीनी जुड़ाव की क्षमता उन्हें Rahul से ज्यादा लोकप्रिय बनाती है, खासकर उत्तर प्रदेश में। कांग्रेस के कई सीनियर लीडर भी निजी तौर पर Priyanka Gandhi को पार्टी के लिए भविष्य का एक बेहतर चेहरा मानते हैं। खैर, मानने ना मानने और कहने सुनने की कोई लिमिट नहीं है। कभी ऐसा ही माहौल संजय गांधी के लिए भी था जैसा प्रियंका के लिए दिखता है, लेकिन जब संजय के अलग-अलग सिरों को, अलग-अलग सूत्रों को फॉलो करते हैं, उसका पीछा करते हैं, तो एक ऐसी फिल्म नजर आती है जिसमें घरेलू महाभारत के तमाम उतार चढ़ाव दिखते हैं। वे रहस्य और सवाल भी नजर आते हैं जिसपे बात ही नहीं हुई। संजय गांधी के बारे में आज भी कहा जाता है कि अगर 23 जून 1980 को हेलीकॉप्टर हादसे में उनकी मौत नहीं हुई होती तो वे इंदिरा गांधी और कांग्रेस के सबसे श्रेष्ठ और वाजिब उत्तराधिकारी के रूप में सामने आते। वे निश्चित प्रधानमंत्री बनते। संजय जब जीवित थे तब भी राजनीतिक गलियारों में यही बात होती थी। संजय अपनी मां इंदिरा गांधी के बाद देश के दूसरे सबसे बड़े नेता थे। ये 1980 का दौर है। आपातकाल के भारी झटके से इंदिरा गांधी उबर चुकी हैं, संजय पिता बन चुके हैं। इंदिरा गांधी की बहुत करीबी लेखक पुपुल जयकर अपनी किताब इंदिरा गांधी में लिखती हैं, चुनाव में Congress party को मिली जीत से इंदिरा और संजय बहुत खुश थे। 1975 की तुलना में संजय गांधी अब ज्यादा परिपक्व हैं। दिल्ली में चर्चा थी कि संजय गांधी साल भर के अंदर प्रधानमंत्री बनेंगे। पृष्ठ संख्या तीन सौ चौवन पर भी पुपुल बताती हैं कि इंदिरा ने पाया कि उनका बेटा यानी संजय गांधी पिछले कुछ दिनों से बेचैन है। कुछ दिन पहले यानी मौत से कुछ हफ्ते पहले ही मार्च में वरुण गांधी के जन्म के साथ ही संजय गांधी पिता बने थे। कांग्रेस आपातकाल के साये से निकलकर फिर से सत्ता की दहलीज पर पहुंच गई थी। जनता सरकार को तोड़ने और गिराने में, इंदिरा के फिर से प्रधानमंत्री बनने में संजय गांधी की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका थी। अब यहां समझ नहीं आता कि इंदिरा के हवाले से पुपुल जयकर संजय की किस बेचैनी के बारे में बात कर रही हैं। अपनी किताब में पुपुल जयकर ने इसका खुलासा नहीं किया है, लेकिन द संजय स्टोरी लिखने वाले पत्रकार विनोद मेहता ने अपनी किताब में इसे संजय गांधी की महत्वाकांक्षी स्वभाव से जोड़कर देखा, जबकि कैथरीन फ्रैंक ने अपनी किताब Indira the life of Indira Nehru Gandhi में संजय की बेचैनी को राजनीति से भी जोड़कर देखा है। और उस वक्त इंदिरा ने संजय के फैसलों से असंतोष भी जाहिर किया, मतलब संजय और इंदिरा में किन्हीं चीजों को लेकर मतभेद था, बावजूद संजय की बेचैनी की वजह का सही सही पता नहीं चलता। लेकिन तमाम तथ्य संजय की राजनीतिक महत्वाकांक्षा की तरफ संकेत करने के लिए पर्याप्त है। तो कहा जा सकता है कि शायद संजय की महत्वाकांक्षा प्रधानमंत्री पद को लेकर हो, इसलिए कि इंदिरा ने प्रस्ताव दिया था संजय गांधी को कि आप यूपी का मुख्यमंत्री बन जाएं, लेकिन संजय गांधी ने यूपी का मुख्यमंत्री बनने को लेकर के कोई इच्छा नहीं जताई। वे अपनी राष्ट्रीय भूमिका देख रहे थे। संजय को कार भगाना और विमान उड़ाना बहुत पसंद था। उनके पास हल्के विमान उड़ाने का लाइसेंस भी था, जिसे जनता सरकार जब बनती है तो उसने छीन लिया था। लेकिन इंदिरा की सत्ता में वापसी के साथ ही संजय गांधी का लाइसेंस रिस्टोर हो जाता है। संजय को हवा में कलाबाजियां करने का शौक था। इंदिरा के बेडरूम तक पहुंच रखने वाले एक योग गुरु धीरेन्द्र ब्रह्मचारी ने एक टू सीटर विमान पिट्स एस टू ए आयात करवाना चाहते थे, काफी समय से आयात करवाना चाहते थे, जिसे हवा में कलाबाजियां खाने के लिए ही बनाया गया था। पिट्स एस टू ए को जनता की सरकार जाने के बाद भारत लाया गया। 1980 में कस्टम विभाग ने इसे भारत लाने की मंजूरी दी थी। आनन फानन में इसे असेंबल करके सफदरजंग स्थित दिल्ली फ्लाइंग क्लब पहुंचाया गया था। फ्लाइंग क्लब के इंस्ट्रक्टर के विमान उड़ा लेने के बाद संजय गांधी ने पहली बार 21 जून 1980 को पिट्स पर अपना हाथ आजमाया और दुर्घटना के शिकार हो गए, उनकी मौत हो गई। अभी हाल ही में एक इंटरव्यू में सुब्रमण्यम स्वामी ने बताया कि संजय गांधी की हत्या हुई थी और इसके पीछे रूस था।
स्वामी के मुताबिक उन्होंने इंदिरा गांधी को भी यह बात बताई थी। खैर, संजय की मौत के बाद मजबूरन राजीव को राजनीति में उतरना पड़ा, सोनिया के विरोध के बावजूद। रशीद किदवई अपनी किताब सोनिया गांधी अब बायोग्राफी में राजीव के राजनीति में आने का विरोध करने की बात का जिक्र करते हैं। रशीद के मुताबिक सोनिया ने कहा था, I don't want you to become like Sanjay, यानी सोनिया नहीं चाहती थी कि राजीव भी संजय गांधी की तरह राजनीति के उथल पुथल में फंस जाए। बावजूद इंदिरा के बाद राजीव गांधी प्रधानमंत्री बनते हैं। राजीव गांधी संजय गांधी के बड़े भाई थे। इसके साथ ही सोनिया गांधी गांधी परिवार में ताकतवर सत्ता का स्तंभ नजर आती है राजीव के प्रधानमंत्री बनने के बाद। संजय गांधी की मौत के बाद गांधी परिवार में सिलसिलेवार चीजें नजर आती हैं जिनकी वजह राजनीतिक नजर आती हैं। संजय के बाद इंदिरा की हत्या होती है। उनके योग गुरु जो बेडरूम तक जिनकी पहुंच थी, धीरेन्द्र ब्रह्मचारी की भी दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है, जिनकी बेशुमार ताकत थी इंदिरा के दौर में। और बाद में राजीव गांधी भी एक चुनावी इवेंट में मारे जाते हैं। इन हत्याओं में कहीं ना कहीं अंतर्राष्ट्रीय कनेक्शन भी नजर आते हैं। अब यहां एक सवाल तो पूछा जाएगा कि क्या गांधी परिवार में सत्ता के उत्तराधिकार को लेकर किसी तरह का संघर्ष था? मौत से पहले संजय गांधी आखिर किस बात को लेकर बेचैन थे, यह सवाल भी पूछा जाएगा। संजय की मौत के बाद आखिर किस वजह से menaka Gandhi वरुण के रूप में दुधमुहे बच्चे को लेकर घर छोड़ करके चली जाती हैं, जबकि वही menaka Gandhi इंदिरा गांधी की सत्ता के लिए उस जमाने में बाबू जगजीवन राम के बेटे की एक महिला के साथ आपत्तिजनक तस्वीरें छापकर कांग्रेस की बड़ी चुनौती को समाप्त कर देती हैं। सोचिए उस दौर में यह सब हो रहा था। जगजीवन राम दलित नेता थे, कांग्रेस में ही थे, लेकिन आपातकाल में मोरारजी देसाई के साथ आ गए थे। ये तस्वीरें मेनका की मां की पत्रिका सूर्या इंडिया में छापी गई थी। जनता सरकार को कांग्रेस ने इसी तरह की चीजों से सत्ता से हटाया था। क्या संजय अपनी महत्वाकांक्षा की वजह से बेचैन थे? क्या यह सत्ता संघर्ष राजीव और संजय के बीच था, या यह सत्ता संघर्ष मेनका और सोनिया गांधी के बीच था? तमाम सवालों के जवाब आना बाकी है, क्योंकि अपनी मौत से पहले तक संजय भले उम्र में राजीव से छोटे थे, मगर राजनीतिक सक्रियता के मामले में वे बड़े भाई राजीव गांधी से बहुत आगे नजर आते हैं। और घर से बाहर संजय के साथ इंदिरा के लिए बड़ी बहू सोनिया गांधी की बजाय menaka Gandhi की राजनीतिक सक्रियता दिखती है। इंदिरा भी मेनका को लेकर परेशान है जब संजय की मौत हो जाती है और उनका मन बहलाने के लिए राजनीतिक कामों में उन्हें लगाना भी चाहती हैं। मेनका की मां की दूसरी महत्वाकांक्षा है। पुपुल लिखती हैं, मेनका की मां अमरदीप कौर आनंद बहुत महत्वाकांक्षी महिला थी। अमरदीप कौर की इच्छा थी कि menaka Gandhi को संजय गांधी की जगह दी जाए, जिस पर इंदिरा का कहना था, दुख की बात यह है कि काम किसी को करना नहीं है, नेता सबको बनना है।
उधर संजय और मेनका के करीबी मित्र और गांधी परिवार के रिश्तेदार खुशवंत सिंह ने हिंदुस्तान टाइम्स में एक संपादकीय में menaka Gandhi को चंडी बताते हुए उन्हें वाजिब उत्तराधिकारी बनाने की बात कही। खुशवंत सिंह ने लिखा, संजय की जगह केवल मेनका ही ले सकती हैं, वो बिल्कुल अपने पति की तरह हैं, हमेशा संघर्ष में निर्भयता के साथ डटी रहती हैं, बाघ पर सवार दुर्गा बन जाती हैं। संजय की मौत के बाद तमाम चीजें जिसमें राजनीतिक उत्तराधिकार भी अहम है, इसने मेनका और इंदिरा के बीच रिश्तों को खराब कर दिया। मेनका जिस दिन इंदिरा के घर से बाहर निकलती हैं तब से लेकर अब तक तमाम रहस्य सुलझ ही नहीं पाए हैं कि इंदिरा के परिवार में आखिर उस वक्त चल क्या रहा था। संजय गांधी के साथ अपनी राजनीतिक सक्रियता और राजीव के राजनीति से दूर होने की वजह से मेनका को यह लगा था कि उन्हें ही उत्तराधिकारी बनाया जाएगा, जो हुआ नहीं। जेबियर मोरो रेड सारी में लिखते हैं, संजय गांधी की मृत्यु के बाद मेनका और इंदिरा गांधी के बीच मतभेद तेज हो गए। उन्नीस सौ बयासी में जब मेनका ने इंदिरा का घर छोड़ा तब यह मतभेद सार्वजनिक रूप से सामने आया। सोनिया गांधी परिवार के भीतर बहुत मजबूत स्थिति में थी, जबकि मेनका अलग थलग हो गई। लेकिन गांधी परिवार की खाक छानने पर यह सूत्र भी हाथ लगते हैं कि भले ही सोनिया का घर के अंदर नियंत्रण हो, मगर राजनीतिक चीजों को लेकर के इंदिरा सोनिया गांधी पर भी बहुत भरोसा नहीं करती थी। जब इंदिरा ने तत्कालीन सरसंघ चालक बाला साहब देवरस के पास राजीव गांधी को मिलने भेजा था तो यह हिदायत दी थी कि देवरस से मुलाकात की बात राजीव गांधी सोनिया गांधी को बिल्कुल भी ना बताएं। सोनिया गांधी संघ को कभी पसंद नहीं करती थी। गांधी परिवार की छत्रछाया से बाहर निकल के menaka Gandhi ने संजय विचार मंच के नाम से अपनी पार्टी बनाई। फिर वे बीपी सिंह के साथ जनता दल में चली गई, फिलहाल भाजपा का हिस्सा है। आज की तारीख में सोनिया गांधी के हाथ में गांधी परिवार का राजनीतिक साम्राज्य है और प्रियंका वाड्रा की बजाय Rahul गांधी स्पष्ट उत्तराधिकारी के रूप में नजर आते हैं। निष्कर्ष में यही बात निकल के आती है कि अगर संजय गांधी की मृत्यु नहीं हुई होती तो वे प्रधानमंत्री बनते और आज की कांग्रेस की तस्वीर भी वैसी नहीं होती जिस तरह दिखती है। ना राजीव गांधी प्रधानमंत्री बनते, ना सोनिया कांग्रेस की सर्वे सर्वा होती अगर संजय जिंदा रहते। और यह भी हो सकता है कि आज कांग्रेस की जिस फिल्म में सोनिया गांधी और राहुल गांधी दिखते हैं, हो सकता है कि तब फ्रेम में मेनका और varun gandhi होते। इसमें कोई बहस नहीं कि संजय के पास राजीव से ज्यादा राजनीतिक अनुभव था, उन्हें सत्ता हासिल करने वाले सारे तिकड़म मालूम थे। अगर संजय गांधी को आपातकाल के लिए जिम्मेदार माना जाता है तो जनता पार्टी की दो-दो सरकारों को गिराने का श्रेय भी संजय गांधी के कौशल को ही दिया जाना चाहिए। बिल्कुल आखिर में एक और जरूरी बात, संजय गांधी की मौत जिस विमान में हुई थी उसे अमेरिका से खरीदा गया था। उन्नीस सौ अड़सठ में भारत आ चुकी सोनिया गांधी ने संजय की मौत से दो साल बाद और इंदिरा की मौत से दो साल पहले भारत की नागरिकता ली थी। संजय गांधी की मौत से जुड़े कई सवाल आज भी रहस्यों से भरे हुए और संदिग्ध नजर आते हैं। आज के लिए बस इतना ही। UntoldStory का ये अंक आपको कैसा लगा अपनी प्रतिक्रियाओं में बताएं, लाइक और शेयर भी करें। आपने इतना समय दिया, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।